भारत माता की हम सबने सुना है हम सबने सुना है जहां दूद दही का खाना वैसा है अपना हर्याना हर्याना के लोगों ने फिर कमाल कर दिया है और कमल कमल कर दिया है साथ्यों आज नवरात्री का छथा दिन है मा काच्यायनी की आराधना का दिन है मा काच्यायनी शेर पर विराजमान होकर हाथ में कमल को धारण किये हुए है हम सभी को आशिरवाद दे रही है ऐसे पावन दिन हरियाना में तीसरी बार लगातार कमल खिला है गीता की धर्ती पर सत्य की जीत हुई है गीता की धर्ती पर विकास की जीत हुई है गीता की धर्ती पर सुशासन की जीत हुई है हर जाती हर वर्त के लोगों ने हमें वोड दिया है साथियों जमु कश्बीर में दसकों के इंतजार के बाद आखिर कर शांती पुर्वक चुना हुई है बोटों की गिंती हुई नतीजे आए ये भारत के संविधान की जीत है भारत के लोगतंत्र की जीत है जम्मु कश्बीर के लोगों ने नेशनल कानफरंस और उनके गड़ बंदन को जादा सीटे दी है मैं उन्हें भी सुपकामराई देता हूँ बोट प्रतिशत के हिसाब से देखें तो जम्मु कश्मीर में जितनी भी पार्टिया चुनाव लड़ रही थी उसमें बोट सेर के हिसाब से भाजपा सबसे बड़ी पार्टि बनकर के उबरी है मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर में जीत हासिन करने वाले सभी उम्मिद्वारों को भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं हरियाना और जम्मु कश्मीर की जंता को भी बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ मैं सभी भाजपा कायर करता हूँ को उनके तप और तपस्या के लिए नमन करता हूँ हरियाना की ये जीत कायर करताओं के अथाग परिशम का परणाम है हरियाना की ये जीत नड्या जी और हरियाना की टीम के प्रयासों की जीत है हरियाना की ये जीत अतीशे नम्र विनम्र ऐसे हमारे मुख्य मंत्रीजी के करतव्यों की भी जीत है साथियों आज हरियाना में जूट की गुट्टी पर विकास की गारंटी भारी पड़ी है हरियाना की जन्ता ने नया इतिहास रख दिया है शायद आप लोगों को पुरी जानकारी नहीं होगी हरियाना का गठन 1966 में हुआ था इतने वर्षों में बड़े बड़े दिग्ज़ों ने इस राज्य का नेत्रुत्व किया शायद हिंदुस्तान में बहुत कम राज्य के नेता ऐसे होते हैं जिनको पुरा हिंदुस्तान जानता है एक जमाना था हरियाना के इन दिग्ज़ लेताओं का नाम पुरे देश में चर्चा में रहता था हरियाना में अब तक तेरा चुनाव हुए तेरा तेरा चुनाव में से दस चुनाव में हरियाना के लोगों ने हर पांच साल के बाद सरकार बदली लेकिन इस बार हरियाना के लोगों ने जो किया है वो अभूत पुर्वा है वो पहले कभी नहीं हुआ पहली बार ऐसा हुआ है जब दो कार्यकाल पूरे पांच-पांच साल के दो कार्यकाल पूरा करने वाली किसी सरकार को हर्याणा में फिर से मोका मिला हो ये भारतिये जनता पार्टी को तीसरी बार मोका मिला है यहां के लोगों ने सुरक तीसरी बार हमारी सरकार नहीं बडाई बलकि हमें सीटे भी जाधा दी है और वोट्षेर भी जाधा दिया है ऐसा लगता है हर्याणा के लोगों ने छप पर फार कर वोट दिया है इस जनादेश की गुंज दूर दूर तक जाएगी साथियों भाजपा दुनिया का सिर्प सबसे बड़ा दल ही नहीं है भाजपा सबसे जादा दिलों में भी बसी हुई है हर्याणा में जनता ने विकास के मुद्दे पर भाजपा की हैट्रिक लगाई भाजपा ने कॉंग्रेस के कूशासन से मुक्ति दिलाई इसलिए गुजरात और मद्द प्रदेश की जनता दो दसक से भी जादा समय से वहाँ अपना आशिरवाद बनाए हुई है अरुनाचल प्रदेश और गोवा में तीसरी बार भाजपा ने सरकार बनाई है यूपी और बिहार में कानून का राज स्थापित करने वाली भाजपा एंडिये की सरकार को लोग बार बार मोका दे रहे असम त्रिपूरा और उत्राखन में लगातार डोट्टम से भाजपा की सरकार है जहां जहां भाजपा सरकार बनाती है वहां की जनता लंबे समय तक भाजपा को समर्थन देती है और दूसरी तरफ कॉंग्रेस के हालत कैसी है पिछली बार कब कॉंग्रेस की किसी सरकार की वापस हुई है जो सरकार में थे कितने साल पहले वो दुबारा आये थे करीब 13 साल पहले 2011 में असम में उनकी सरकार लोटी दिवागी एक भी नहीं लोटी उसके बाद भी जितने चुना हुए लोगों ने कहीं भी कॉंग्रेस को सेकंटम नहीं दिया है आपको जान करके हैरानी हो जाएगी दोस्तों देश में कितने ही राज्य है जहां कॉंग्रेस कभी 60 साल पहले वहां थी कहीं पर 15 साल पहले थी कहीं पर 40 साल पहले थी 50-50-60 साल से वह वह सत्ता में आई ही नहीं है एक बार लोगों ने निका दिया कॉंग्रेस को गुषने नहीं दिया बेश के जाधातर राज्य के लोगों ने कॉंग्रेस के लिए नो इंट्री का बौर्ड लगा दिया है पहले कॉंग्रेस सोचती थी कि वो चाहे काम करे या न करे लोग तो उसको वोड़ देंगे ही लेकिन अब कॉंग्रेस की पोल खुल चुकी है उसका दिब्बा गोल हो चुका है साथियों कॉंग्रेस सत्ता को अपना जन्म सिद्ध अधिकार मानती है सरकार में ना रहे पर कॉंग्रेस की हालत जल्बिन मचली जैसी हो जाती है इसलिए वो सरकार में आने के बाद देश को समाज को भी दाउंग पर लगाने से नहीं चक्ती आज पूरा देश देख रहा है कि कैसे कॉंग्रेस हमारे समाज में जाती का जहर फैलाने पर उतर आई है जो लोग चांदी नहीं सोने का चब्बच मुह में लेकर पैदा हुए जो लोग पीडी दर पीडी फाइल स्टार लाइफ जीते आ रहे हैं वो गरीब को जाती के नाम पर लड़वाना चाहते हैं हमारे दलीत पिछडे आदिवासी समाज को भूलना नहीं है ये कॉंग्रेस है जिसने दलीतों पिछडों पर सबसे जादा अत्याचार किया है ये कॉंग्रेस है जिसने उने इतने दसकों तक रोटी पाणी मकान से बंचित रखा ये वो लोग है जो सौ साल बाद भी सत्ता मिलने पर कभी किसी दलीत पिछडे आदिवासी को प्रधानमती नहीं बनने देंगे सच्चा ये है कि कॉंग्रेस का परिवार दलीतों पिछडों आदिवासियों इनसे नफ्रस करता है उनसे चीड़ता है इसलिए आज जब दलीत पिछडे आदिवासी शीर सत्तान पर जा रहे हैं तो इनके पेट में चुहे दोड़ने लग जाते हैं हर्याना भी इन्होंने दलीतों को ओबिसी को भागी दयरी देने से साफ इंकार कर दिया था उन्होंने दलीतों और पिछडों को भी अप्मानित किया कॉंग्रेस के शाही परिवार ने तो डंके की चोट पर कहा कि वो आरक्षन खत्म कर देंगे दलीतों और पिछडों को आरक्षन चीन कर कॉंग्रेस अपने वोट बैंक में देना चाहती थी हर्याने भी हर्याने भी वो यही करने जा रही थी साथियों कॉंग्रेश भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजक्ता फैला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग-अलग वर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोसिस कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हर्याना के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोसिस हुई क्या क्या प्रपंच नहीं किये गए लेकिन इस समाज ने भी इस सडियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नौजवानों को बढ़काया इस साजिस को भी हर्याणा के नौजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याणा ने कॉंग्रेस को दो टूग संदेश दे दिया है ये देश विरोधी पॉलिटिस नहीं चलेगी हर्याणा की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुड़ होकर वोड़ दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोड़ दिया देश भक्तों को माटने की साजिस को हर्याणा ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के बिरुद बाती बाती के सडियंत्र चल रहे है बारत के लोगतंत्र को बारत के अर्षतंत्र को बारत के सामाजी ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतर रास्टिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदरी के साथ मेरे प्यारे देशवास्यों से कह रहा हूं कि कॉंग्रेश जैसी राष्टिय पार्टी अंके सट्टे बट्टे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेल में शामील है देश बक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजीस को भी मुहत तोड जवाब दिया भारत और हर भार्टिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजीस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा साथियों आज के चुनाव नतीजों ने एक और बात स्पस्त की है कॉंग्रेस आज पुरी तरह पर जीवी पार्टि बन गई है यहां हर्याणा में कॉंग्रेस पर जीवी बन कर किसी के साथ नहीं थी अकेली थी तो उसे करारी हार मिली जम्मू कश्मीर में उसकी सहयोगी पार्टि दर के मारे पहले से कही कह रही थी कि कॉंग्रेस की बज़ते उसे नुक्शान हो रहा है और आज के नतीजों में भी वही दिखा है आपको याद होगा लोग सभा चुनाव के नतीजों ने भी हमने यही देखा था लोग सभा में कॉंग्रेस जितनी सीटे जीती उनमें आदिसी जादा सीटे वो अपने सहयोगों की बज़ से जीती है इसके अलावा जहां सहयोगों ने कॉंग्रेस पर भरोसा किया वहां उन सहयोगों की ही नयाद डूब गई कई राज्जों में कॉंग्रेस के खराब प्रदर्शन का खामिया जा उसकी सहयोगी पार्टियों को उठाना पड़ा कॉंग्रेस ऐसी परजीवी पार्टियों है जो अपने सहयोगियों को ही निगल जाती है साथियों कॉंग्रेस एक ऐसा देश बनाना चाहती है जहां लोग अपनी ही विरासत से नफसर करते हो नफ्रत करते हो अपनी राष्ट्रिय संसाव पर संका करते हो जिस जिस पर देश वासी गर्व करते हैं कॉंग्रेस उद हर चीज की छबी को दुबिल करना चाहती है देश का चुनावायों हो देश की सेना हो हमारी पुलीज हो देश की न्याय पाली का हो कॉंग्रेस हर संस्ता पर दाग लगाना चाहती है आपको याद होगा लोग सभाज चुनाव का परणाम आने के पहले इन्होंने किस तरह का कोहरम मचाया था चुनाव के दोरान भी ये लोग इनको सहयोगी दल इनके अर्मन नक्सल साथी कितनी बार कॉर्ड गए सुप्रिम कॉर्ड तक गए और किस लिए ताकि ये लोग चुनाव आयो की सम्वेधानी निस्पक्सा पर बट्टा लगा सके आज भी उन्होंने ऐसा ही काम किया आज भी कॉंग्रेस ने देश की जनता को गुम्रा करने की कोशिश की है कॉंग्रेस हर बार यही कोशिश करती है कि हमारी संस्पाओं की निस्पक्सा पर सवाल उठाए उसकी प्रतिश्चा पर आगात करे कॉंग्रेस की यही आदत रही कॉंग्रेस बड़ी बेशर्मी से ऐसी कर्तूतें करती आ रही साथियों जम्मुकस्पी बे इस बार हुआ चुनाओं कई माईनों मैं क्यासिक रहा बहां भारत का संविधान पूरी तरह से लागू होने के बाद ये पहला चुनाओं था आजादी के साथ दसक बाद भी अनेक लोगों को वोट डालने का हक नहीं था उन्होंने भी पहली बार इस चुनाओं में अपना वोट डाला है कुछ लोग कहते थे कि आर्टिकल 370 हटा तो कश्मीर जल जाएगा लेकिन कश्मीर जला नहीं कश्मीर और खुबसूर्ती से खिला है खिल खिलाया है जिस तरह लोगों ने बाहर आकर रिकॉर्ड नमबर में वोट डाले वोहर हिंदुस्तानी के दिल को खुश करने वाला है हमारा जमु कश्मीर कर्फियो और अलगाववाद के कालखन से बाहर निकल रहा है 1947 के बाद पहली बार हमारी सरकार ने जमु कश्मीर में बीडी सी के चुनाव कराए आज पहली बार प्रशासन के हर स्तर पर फिर चाहे वो विदायक हो बीडी सी हो डीडी सी हो हर स्तर पर अब जनता द्वारा चुने हुए प्रतिनिदी काम करेंगे हमने जमु कश्मीर में संविदान की स्पिरिट और उसकी मर्यादा की पुनाप्रतिश्टा की है बाबा साब अंबेड करको इससे बड़ी सद्धानजली क्या होगी साथियो मैंने विक्सित भारत के लिए चार संभों की चर्चा बार बार उस चर्चा को आपके सामने रखा है ये चार संभ, किसान, युवा, महलाएं और गरीब जमु कश्मीर हो या हर्यारा हम विकास को इनी चार धारों के चार संभों के बलबुते पर देश को विक्सित भारत बनाने की दिशा में आगे बढ़ रहा है इनको ससक्त करना ही भाजपा की प्रात्विक्ता है हर्यारा के गरीब तो पिछले दस साल से डबल इंजीर की सरकार का काम देख रहे मुप्त इलाज की सुविधा से लेकर नल से जल और पक्के घर तक हर्यारा के गरीब परिवारों को अनेक सुविधाएं मिली है अब हर्यारा की भाजपा सरकार गरीब कल्यार के काम को और अधिक गती देगी साथियों हर्यारा तो क्रिशी के मामले में देश के अग्रणी राज्यों में शामीर है हर्यारा की इस ताकत को भाजपा और मजबूती देने वाली है हमारा लक्ष एकडम साफ है भाजपा सरकार हर्यारा के किसानों की उपच को दुनिया के बाजपारों तक पहुंचाना चाहती है बाजपा जैसा यहां का मोटा नाज स्री अन्न के रूप में दुनिया भर के डाइनिंग टेबल पर पहुंचे यह हमारी प्रतिवत धता है हर्यारा खाने के तेल में आत्मन निर्भरता के मिशन को भी शक्ति देने वाला है इससे हर्यारा के तिलहन किसानों को भी ज्यादा लाब होगा साथ्यों हर्यारा के युवाओं ने दुनिया भर में अपना लोहा मनवाया है चाए माने सर में मैंडिफेक्टरिंग सेक्टर हो गुरुग्राम के स्टार्ट अप्स हो या फिर खेल की दुनिया हर्याना के छोरा छोरी खुब दुम मचा रहे है भाजपा सरकार इन सभी खेत्रों में और अधिक निवेश को बढ़ावा देने वाली है आने वाले समय में भारत दुनिया में खेलों की एक महाशक्ती बनने जा रहा है और इसमें हर्याना के नवजवानों के भूमी का बहुत बड़ी रहना वाली है किसलिए हर्याना में स्पोर्ट ये इंफ्रास्ट्रेक्टर को बढ़ावा देने के लिए एक आधुनिक रोड में भाजपा ने रखा है साथियों जब महिलाओं की बात आती है तो विमेन लेट डेवलप्मेंट आज देश का मिज़ाज बनता जा रहा है हमारी माताओं बेहनों बेटियों के ससक्तिकरण से जुड़े हर पहलू पर भाजपा फोकस कर रही है हर्याना वो राज्य है जिसने बेटी बचाओ बेटी पडाओ के रुपे देश को नेत्रुत्व दिया है अब हर्याना में हजारो लगपती दिदी और ड्रोन दिदी बनाने वाले है लाडो लक्ष्मी योजना से भी हर्याना की बेहनों को मुप्त बहुत लाभ होने वाला है जब माताय बैने आर्थीक रुप से समर्द होगी समर्थ होगी तो इसका लाभ पूरे परिवार को होगा परिवार समर्थ होगा तो हर्याना समर्थ होगा देश समर्थ होगा साथियों भाजपा की सरकार राष्ट को सर्वो परी रखती है नेशन फर्स भाजपा की सरकार गरीबों की सेवा के लिए प्रतिबज्ज है केंद्र हो या पिर हर्याना इन दस सावों में भाजपा की सरकार पर ब्रस्टाचार का एक दाग नहीं लगा है केंद्र सरकार पर जैसे दाग नहीं लगा है वैसे ही हर्याना सरकार दस साल चलाई हमने ब्रस्टाचार का कोई दाग नहीं है हमने सिर्फ पर सिर्फ समर पर भाव से जनता के विकास के लिए काम किया है और मैं इसके लिए हर्याना के मुख्यमंत्री बाई नाइप सैनी जी और पुर्व मुख्यमंत्री सिमान मनोहरलाज जी की भरपूर तारिप करता हूं भरपूर पसंसा करता हूं उन्होंने हर्याना के विकास के लिए बहुत मैंनत्री है साथियों जब जनता ऐसे काम को पुट्षाइट करती है नेक नियत और अच्छी निती को सराती है तब काम करने की उर्जा भी दोगुनी होती है हर्याना ने भाजपा सरकार को प्रोट्षाइट किया है जम्मु कश्वीर ने भी भाजपा को प्रोट्षाइट किया है यह अशिरवाद हमें और भी अतिक महनत कर लेकले प्रेडित करते हैं और मैं इसके लिए जम्मु कश्वीर और हर्याना की जनता को भी फिर एक बार रजपा इससे बहुत बहुत साधुवाद करता है आज के जनादेश से भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्फिक ताकत बनाने का संकल्प और मजबूत हुआ है इस जनादेश ने भारत को दुनिया की स्कील केपिटल बनाने के संकल्प को भी मजबूती दी है आपने हर उस प्रण हर उस पेना को सतक्त किया है जिसका मक्षच करोडों लोगों को गरीबी से बहार निकालना है ये जनादेश भारत को और अधिक सुरक्षित बनाने के लिए कठीन से कठीन फैसले लेने के लिए भी नया होसला देगा मैं आप सभी को पुरे देश को फिर ये भरोसा देता हूं कि आने वाले पांच साल और तेज़ विकास के होंगे हर याना विक्षित होगा जम्मु कश्वीर विक्षित होगा भारत विक्षित होगा और ये हम करके दिखाएंगे मैं एक बार फिर हर याना और जम्मु कश्वीर की जनता का अभार वेक्षित करता हूँ आप सब कार्य करताओं का जितना अभिनंदन करूतना कम है देश के कौने कौने में आज भारतिये जनता पार्टी जो कुछ भी है हर संगर्ष को पार करते हुए भारतिये जनता पार्टी नी जनता के दिलों में जो जगा बनी है उसके मुल में भाजपा के कार करता है भाजपा के कार करताओं का परिश्रम है भाजपा के कार करताओं के त्याग तपस्या है और इसलिए विजए के उस्थों में मुझे बार-बार मेरे काईर करताओं की यादाना बहुत स्वाभावित है उनके प्रती अहोभाव व्यक्ता करना मेरा स्वाभावित मन करता है और इसलिए टीम स्पिरिट के साथ कंदे से कंदा मिलाकर कदम से कदम मिलाकर लक्षकी और बढ़ते जाने वाले भारती ये जनसा पार्टी कार करता न रखने वाले है न ठकने वाले है और जुकने का तो सवाली नहीं होता है मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ अभिनन्दन करता हूँ देश वाचियों को भी मैं उनके आचिर वाच के लिए प्रणाम करता हूँ मेरे साथ बोले भारत माता की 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 बहुत बहुत धनिवार